हेलो स्टूडेंट्स, इस Video में हम जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है Clubfoot. तो Clubfoot की बात करें तो ये एक तरह की कॉन्जेनाइटल एबनॉर्मलिटी होती है। कहने का मतलब ये है कि बर्थ के टाइम प्रेजेंट रहती है। अब इस कंडीशन में होता क्या है, तो जो भी बच्चा होता है बेबी, उसके फुट में या पैर में ट्विस्टिंग रहता है। ट्विस्टिंग का मतलब है कि उसका जो पैर है वो मुड़ा हुआ रहता है अंदर की तरफ। कैसे रहता है मैं आपको ये डायग्राम के थ्रू बता देता हूँ। जैसा अभी डायग्राम देख रहे हैं, यहाँ पे एक तरफ तो जो है एक बच्चे का नॉर्मल फुट है जो बिल्कुल सीधा है, ठीक है, बट जो Clubfoot वाला बेबी है इसमें आप देखेंगे कि ये जो पैर है यहाँ से अंदर की तरफ ट्विस्ट हो रखा है और इस तरह से मुड़ रखा है। तो इस कंडीशन को बोलते हैं Clubfoot, जो कि एक कंजेनाइटल डिसऑर्डर होता है। अब बात आती है कि ये कंडीशन होती क्यों है, यानी कि बच्चे का पैर अंदर की तरफ क्यों ट्विस्ट हो जाता है। तो इसके पीछे एक रीज़न रहता है कि जो टेंडन्स पाए जाते हैं, टेंडन्स वो होते हैं जो मसल्स को बोन से जोड़ते हैं। तो फुट में जो टेंडन्स होते हैं इनकी जो लेंथ होती है वो शॉर्ट होती है नॉर्मल से कम, ठीक है, जिस वजह से जो बोन्स है पैर, पैर की वो क्या हो जाती है, खींच जाती है, ट्विस्ट हो जाती है। तो ये इसका रीज़न होता है Clubfoot होने का कि जो बच्चे के पैर में टेंडन्स होते हैं वो टेंडन्स अपनी नॉर्मल साइज से छोटे होते हैं, जिस वजह से बोन्स या जो मसल्स है वो एक दूसरे खींची हुई रहती है, जिस वजह से जो बच्चे का पैर है वो अंदर की तरफ मुड़ जाता है। ओके, नेक्स्ट वन अब बात आती है यहाँ पे इसकी कॉजेज़ की। तो जो एग्जैक्ट कॉज है Clubfoot की वो अननोन है, बट यहाँ पे कुछ Risk Factors हो सकते हैं जिस वजह से Clubfoot कंडीशन हो सकती है। लाइक वो Family History, अगर किसी पर्सन या बच्चे की फैमिली में ये प्रॉब्लम पहले प्रेजेंट थी तो हो सकता है कि इस वजह से हुई हो। नेक्स्ट वन है कॉन्जेनाइटल कंडीशंस। कॉन्जेनाइटल जैसा मैंने आपको बताया बर्थ के टाइम प्रेजेंट रहने वाली प्रॉब्लम्स। तो Clubfoot जो है एसोसिएट होती है दूसरे स्केलेटल एबनॉर्मलिटीज से, मतलब किसी बच्चे में बर्थ के टाइम दूसरी अगर कोई स्केलेटन एबनॉर्मलिटीज प्रेजेंट है तो उसमें Clubfoot भी हो सकता है। तो कौन कौन सी स्केलेटन एबनॉर्मलिटीज हो सकती है, like spina bifida. Spina bifida एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें स्पाइनल कॉर्ड जो है या वर्टिब्रल कॉलम जो है वो फ्यूज़ नहीं हो पाता और स्पाइनल कॉर्ड बाहर आ जाती है, उस कंडीशन को बोलते हैं स्पाइना बाइफिडा। तो किसी बच्चे में अगर बर्थ के टाइम स्पाइना बाइफिडा की प्रॉब्लम प्रेजेंट है तो उसमें Clubfoot भी हो सकता है। ओके, नेक्स्ट वन Risk Factor हो सकता है इसमें एनवायरमेंटल फैक्टर। अगर pregnancy के टाइम कोई फीमेल Smoking करती है तो उस वजह से भी Clubfoot हो सकता है। और लास्ट वन इसमें Risk Factor आता है कि जो एमनियोटिक फ्लूइड रहता है pregnancy के टाइम, यानी एमनियोटिक फ्लूइड क्या होता है, जो बेबी प्रेजेंट रहता है वोम में उसके चारों तरफ एक लेयर पाई जाती है एमनियन एंड कोरियन, और उस एमनियन और कोरियन और बेबी के बीच में एक फ्लूइड भरा हुआ रहता है इस झिल्ली के अंदर, जिसको बोलते हैं एमनियोटिक फ्लूइड। ये एमनियोटिक फ्लूइड बेबी को मतलब बाहर से जो भी शॉक वगैरह स्ट्रेस वगैरह आता है उससे प्रिवेंट करता है, शॉक एब्जॉर्बिंग का काम करता है, ठीक है। तो अगर pregnancy के टाइम इस एमनियोटिक फ्लूइड का लेवल नॉर्मल से कम है वोम्ब में, ठीक है, तो उस वजह से भी Clubfoot की कंडीशन हो सकती है। तो ये कुछ हो गए इसके Risk Factors. नेक्स्ट वन अब बात करें इसके साइन एंड Symptoms की, तो इसमें क्या-क्या लक्षण देखने को मिलते हैं, तो मैं आपको बता देता हूँ कि जो पैर होता है बच्चे का वो कैसा रहता है, नीचे की तरफ झुका हुआ रहता है और नीचे झुका रहता है, डाउनवर्ड एंड इनवर्ड ट्विस्टेड रहेगा, मुड़ा हुआ रहेगा, डाउनवर्ड एंड इनवर्ड। जैसा मैंने आपको डायग्राम में बताया था कि कैसा मुड़ा हुआ है पैर, आप देख रहे हैं यहाँ पे। तो बच्चे का जो पैर है नॉर्मली क्या रहता है, इस तरह सीधा रहता है, बट Clubfoot में क्या है, डाउनवर्ड है, यानी नीचे की तरफ ट्विस्ट हो रखा है और अंदर की तरफ मुड़ रखा है, इनवर्ड मूवमेंट हो रखा है। ओके, नेक्स्ट वन क्या कंडीशन सिम्टम में आएगी कि जो पैर है वो इतना ज़्यादा अंदर की तरफ मुड़ जाएगा कि ऐसा लगेगा कि पैर का जो शेप है या जो डायरेक्शन है वो कैसा है, अपसाइड डाउन है। तो इतना ये जो है अंदर की तरफ ट्विस्टेड रहता है। नेक्स्ट वन इसमें कंडीशन रहती है कि जो पैर में Clubfoot की प्रॉब्लम है वो पैर नॉर्मल पैर से छोटा रहता है, यानी एक बच्चे का एक पैर तो नॉर्मल रहेगा, नॉर्मल साइज शेप का, दूसरा जो Clubfoot वाला पैर है वो क्या रहेगा, छोटा रहेगा in comparison to normal foot. Okay, next one इसमें बात आती है कि जो काफ मसल्स होती है, पैर में जो काफ मसल्स पाई जाती है वो भी अंडर डेवलप रहती है। कहने का मतलब ये है कि जो Clubfoot है यानी जो पैर अफेक्टेड हो रखा है उसमें जो काफ मसल्स होएगी उनकी ग्रोथ नहीं होगी, इस वजह से जो वो पैर होगा वो छोटा ही रहेगा। ओके, तो ये कुछ में सिम्टम देखने को मिलते हैं इस तरह के। नेक्स्ट वन अब बात करें अपन इसके कॉम्प्लिकेशंस की कि क्या क्या इसमें प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। तो पर्सन जो होता है, बच्चा होता है, उसको मूवमेंट में दिक्कत आती है, जो अफेक्टेड फुट है उसमें चलने में प्रॉब्लम रहती है, लेग लेंथ भी कम रहती है जो Clubfoot है, जो पैर में प्रॉब्लम है। दूसरा जो शू साइज होगा वो भी क्या रहेगा, स्मॉलर रहेगा, छोटा रहेगा, और काफ साइज जो काफ मसल साइज है वो भी कम रहेगा। ओके, अब बात आती है कि अगर Clubfoot को अगर ट्रीट नहीं किया जाए टाइम से तो इसकी वजह से कुछ सीरियस प्रॉब्लम्स भी हो सकती है। लाइक यहाँ पे है first one arthritis. Club foot वाले पेशेंट में आर्थराइटिस हो सकता है, यानी जॉइंट्स में इन्फ्लामेशन हो सकता है। नेक्स्ट वन प्रॉब्लम हो सकती है पुअर सेल्फ इमेज। जिस बच्चे को Clubfoot रहेगा तो बचपन में तो उसको कोई दिक्कत नहीं होगी, बट जैसे जैसे वो बड़ा होगा तो उसके माइंड में ये कॉन्फिडेंस जो है डाउन होता जाएगा, क्योंकि वो दूसरे नॉर्मल बच्चों की तरह चल नहीं पाएगा। इस वजह से उसकी जो सेल्फ इमेज है, सेल्फ जो रेस्पेक्ट है वो कम रहेगी। ठीक है, नेक्स्ट वन है इनेबिलिटी टू वॉक नॉर्मली, वो नॉर्मली चल नहीं पाएगा और जो वॉकिंग एडजस्टमेंट है वो भी उसका नॉर्मल नहीं रहेगा। ओके, तो ये कुछ कॉम्प्लिकेशंस जो है इसमें देखने को मिलती है। नेक्स्ट वन अब बात करें अपन इसके डायग्नोसिस की, तो यहाँ पे हिस्ट्री कलेक्ट करेंगे, फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे, एक्सरे और अल्ट्रासोनोग्राफी कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट वन अब बात करें इसके मैनेजमेंट की, तो जो Clubfoot का मैनेजमेंट होता है ये जनरली कब किया जाता है, जब बच्चा पैदा होता है उसी टाइम जो है इसका मैनेजमेंट या Treatment करना ज़रूरी होता है। क्यों? क्योंकि उस टाइम जो बच्चे की बोन्स, जॉइंट्स, टेंडन्स होते हैं बहुत फ्लेक्सिबल होते हैं, तो Treatment करना आसान रहता है। अब बात आती है कि इसमें क्या Treatment होता है, तो इसमें दो ऑप्शन होते हैं Treatment के। एक तो है स्ट्रेचिंग एंड कास्टिंग, जिसको Ponseti Method भी बोलते हैं। दूसरा ऑप्शन आता है Surgery. तो अब फर्स्ट वन अपन बात कर लेते हैं Ponseti Method की। तो जो Ponseti Method है ये कॉमन मेथड है Treatment का Clubfoot के, यानी मोस्टली केसेज में Clubfoot इसी से ही ट्रीट किया जाता है। तो अब इसमें कैसे Treatment किया जाता है Ponseti Method में, तो जो बच्चा होता है जिसके पैर में प्रॉब्लम है, तो सबसे पहले जो है डॉक्टर क्या करता है, उस बेबी के पैर को नॉर्मल पोजीशन में लाता है। नॉर्मल पोजीशन में लाने के बाद उसमें कास्ट लगा देता है। कास्ट आपको पता होगा जो फ्रैक्चर वगैरह हो जाता है तब जो कास्ट लगाई जाती है वही सेम कास्ट जो है बच्चे के पैर में लगा दी जाती है, जिससे क्या होता है कि बच्चे का जो पैर है वो वापस रीपोजिशन में आ जाता है। ओके, तो ये जो प्रोसेस है कास्ट वाली, ये हर वीक में एक बार की जाती है कुछ महीनों तक, ठीक है। तो इस तरह से जो है बच्चे की जो एबनॉर्मल पोजीशन हो रखी है पैर की, उसको नॉर्मल पोजीशन लाने में क्या करते हैं, कास्ट का यूज़ करते हैं। अब बात आती है कि यहाँ पे रीपोजिशन हो गया पैर, मतलब नॉर्मल पोजीशन में आ गया, उसके बाद क्या करते हैं, तो जब जैसे ही पैर बच्चे का पोजीशन में आने लग जाता है उसके बाद बच्चे को स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज दी जाती है, जिससे क्या होता है कि मसल्स थोड़ी स्ट्रेच होती है। दूसरा, एक ब्रेसेस भी पेशेंट या बच्चे को लगाए जाते हैं। ब्रेसेस क्या होते हैं, लाइक जो टीथ वगैरह में लगते हैं, जो रीअलाइन करने का काम करते हैं, वैसे ही बच्चे में भी जो है पैरों में ब्रेसेस लगाए जाते हैं। कैसे लगाते हैं कि लाइक ये जो एक पैर है और ये एक जो पैर है, इनके बीच में एक शूज़ लगाते हैं, इस तरह का शूज़ होते हैं दोनों में, और इन शूज़ के बीच में एक मेटल रॉड होती है, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि बच्चे का जो पैर होते हैं वो अपनी नॉर्मल पोजीशन में ही रहते हैं, वापस से जो है एबनॉर्मल पोजीशन में नहीं आते हैं, ठीक है। तो इस तरह से जो है Ponseti Method के थ्रू Clubfoot का Treatment किया जाता है। पहले तो क्या करते हैं, इसमें कास्ट लगा के रीअलाइन करते हैं, रीपोजिशन करते हैं पैरों को, देन उसके बाद उसमें ब्रेसेज लगा के उनको लंबे टाइम तक वैसी पोजीशन में रखते हैं। ओके, अब बात आती है सेकंड वन, इसके बाद Surgery की। अगर Ponseti Method काम नहीं आता है, कंडीशन ज़्यादा सीवियर है, तो उस टाइम Surgery करनी पड़ती है। Surgery में क्या करते हैं कि जो टेंडन्स, मैंने आपको स्टार्टिंग बताया कि ये प्रॉब्लम क्यों अराइज हो रहा है, क्योंकि जो टेंडन्स हैं वो खिंच रखे हैं, ठीक है। तो अब इस Surgery में करते हैं क्या है, जो भी टेंडन्स खिंच रखे हैं उनको वापस से रीपोजिशन किया जाता है और उनकी लेंथ को भी बढ़ाया जाता है, ठीक है। तो जैसे उनकी लेंथ बढ़ेगी तो पैरों में जो खिंचाव है वो भी कम होगा, और खिंचाव कम होगा तो बच्चे का पैर वापस से पोजीशन में आ जाएगा, ठीक है। तो ये इसका दो ऑप्शन का Treatment होता है, Ponseti Method and Surgery.
नेक्स्ट वन बात आती है इसके बाद इसका प्रिवेंशन की, कैसे Clubfoot को प्रिवेंट कर सकते हैं। तो मदर को pregnancy के टाइम Smoking नहीं करनी चाहिए, एल्कोहल भी नहीं लेनी चाहिए और ऐसी कोई भी ड्रग नहीं लेनी चाहिए जो pregnancy के टाइम मना हो। ओके, तो ये इसका जो है कंप्लीट Treatment वगैरह हो गया। I hope आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ लीजिए। Thank you.